नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश शर्मा। स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे youtube चैनल sharma ji classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं आयु से सम्बंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि कई बार एग्जाम में पहले पूछे गए हैं। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो हमने देखा था अनुपात और समानुपात के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया है, आप वहां जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो साथ ही अगर दोस्तों आप हमारे whatsapp group से भी JOIN होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर मेरा नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर JOIN लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे whatsapp group से ऐड कर दिया जाएगा। तो बिना देर के दोस्तों चलते सीधा वीडियो की तरफ देखते हैं आज का पहला सवाल। सवाल नंबर एक है हमारा, ए तथा बी की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच है। पाँच वर्ष बाद यह अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाएगा, तब ए की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। अनुपात क्या दिया है हमें कि ए तथा बी की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच है, तब हमें मानना है चार एक्स और पाँच एक्स। ठीक है, ए की आयु कितनी माननी है चार एक्स और बी की आयु माननी है पाँच एक्स। ठीक है, पाँच वर्ष बाद, कितने वर्ष बाद दोस्तों, पाँच वर्ष बाद, और इसकी भी पाँच वर्ष बाद। ए तथा बी की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच है, जो कि हमने माना चार एक्स और पाँच एक्स। पाँच वर्ष बाद यह अनुपात, तो हमने कितना जोड़ दिया दोस्तों, दोनों जगह पाँच पाँच जोड़ दिया। यह अनुपात कितना हो जाएगा, यह अनुपात हो जाएगा पाँच अनुपात छः। ठीक है, यह अनुपात हो जाता है पाँच अनुपात छः। हमें कुछ भी नहीं करना दोस्तों, सिर्फ इनका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। इसका गुणा हम इसमें करेंगे और इसका गुणा इसमें करेंगे। तो पहले छः का गुणा करते हैं तो ये हो जाएगा दोस्तों छः चौका चौबीस एक्स प्लस छः का गुणा पाँच में करेंगे तो छः पंजे तीस बराबर लगाएंगे। इसका गुणा करेंगे पाँच में तो ये हो जाएगा पचाम पच्चीस एक्स प्लस ये हो जाएगा पचाम पच्चीस। ठीक है, इसको जब हम हल करेंगे तो चौबीस को इधर पहुंचाएंगे, पच्चीस में से जब चौबीस एक्स जाएगा तो कितना बचेगा दोस्तों, एक एक्स। ठीक है, और इसको पहुंचाएंगे पच्चीस को इधर, तो तीस में से पच्चीस जाएगा तो कितना बचेगा पाँच। तो हमारा एक्स बराबर कितना निकल के आया, पाँच निकल के आया। ठीक है, हमसे पूछा है दोस्तों ए की वर्तमान आयु, ए की वर्तमान आयु हमने कितनी मानी थी, चार एक्स। ठीक है, ए की वर्तमान आयु कितनी मानी थी, चार एक्स। अब चार एक्स में एक्स का मान रखेंगे तो ये हो जाएगा चार गुणा पाँच, कितना आ गया हमारा आंसर, बीस। यही क्या है दोस्तों हमारा आंसर। अगर हमसे बी की आयु वर्तमान आयु पूछता तो हम पाँच एक्स की जगह मान रखते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न क्रमांक दो कि चार भाइयों की आयु का योग छप्पन वर्ष है तथा उनकी आयु का अंतर क्रमशः समान रूप से कितना है, चार वर्ष है, तथा तब सबसे बड़े भाई की आयु बताइए। ठीक है, हल करते हैं दोस्तों सवाल को। उसने हमसे बोला कि चार भाइयों की आयु का योग छप्पन वर्ष है, तो हम मानेंगे कि पहले की आयु कितनी है, एक्स है। ठीक है, आगे देखते हैं उसने क्या दिया है कि उनकी आयु का अंतर क्रमशः समान रूप से कितना है, चार वर्ष है। मतलब कि प्रत्येक भाई आपस में कितने बड़े हैं, चार चार वर्ष बड़े हैं। तो पहले की अगर हमने एक्स मानी तो दूसरा क्या होगा दोस्तों, एक्स प्लस चार, और तीसरे की आयु क्या होगी, तीसरा इससे चार वर्ष से बड़ा होगा, मतलब कि एक्स प्लस आठ हो जाएगी, और चौथा क्या होगा, एक्स प्लस बारह। ठीक है, प्रश्न में हमें जैसा दिया गया है वैसा ही हमने लिखा है। प्रश्न में हमें दिया था कि उनकी आयु का अंतर क्रमशः कितना है, चार वर्ष है। ये सबसे छोटा है, ये उससे बड़ा, ये इससे बड़ा और ये सबसे बड़ा। हमें क्या दिया है दोस्तों कि इनकी आयु का योग कितना है, छप्पन वर्ष है। तब इन सबको जोड़ लेंगे, x plus x plus four plus x plus eight plus x plus twelve, इनका योग कितना है दोस्तों, छप्पन वर्ष है। ठीक है, जब इनको हम जोड़ेंगे तो एक दो तीन चार कितना हो जाएगा, चार एक्स, और इनको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आठ और चार बारह, बारह और बारह चौबीस। ठीक है, छप्पन वैसा का वैसे ही। जब इसको हम हल करेंगे तो ये हो जाएगा चार एक्स, चौबीस इधर जाएगा तो ये आ जाएगा माइनस का छप्पन माइनस चौबीस। ठीक है, चार एक्स बराबर कितना आएगा दोस्तों, छः में से चार जाएगा बचेगा दो, पाँच में से दो जाएगा बचेगा तीन। जब इसको हम काटेंगे, या तो हम डायरेक्ट यहीं से काट सकते हैं, चार एकम चार और चार आठ बत्तीस, या फिर एक्स को यहीं रख के बत्तीस को ऐसे कैसे लिखेंगे, चार चला जाएगा इसके बटे में। ठीक है, मैं इतना लंबा इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, आपको डायरेक्ट काटना है ताकि आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगे। कटेगा दोस्तों चार आठ बत्तीस, तो हमारा एक्स बराबर कितना निकल के आया, आठ निकल के आया। ठीक है, एक्स क्या था हमारा, सबसे छोटे भाई की उम्र थी एक्स वर्ष, तो सबसे छोटे की उम्र कितनी निकल के आई, आठ वर्ष। ठीक है, हमसे पूछे दोस्तों सब, सबसे बड़े भाई की उम्र, सबसे बड़ा भाई कौन सा था, ये था एक्स प्लस बारह। सबसे बड़े भाई की उम्र कितनी थी दोस्तों, एक्स प्लस ट्वेल्व। जब हम एक्स की जगह आठ रखेंगे, आठ प्लस बारह, तो ये कितनी आयु निकल के आएगी दोस्तों हमारी इसकी, बीस वर्ष। यही क्या होगा हमारा आंसर। दोस्तों जब आप x का मान इस इक्वेशन में रखोगे सब जगह आठ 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 आठ, तो योग आपका छप्पन वर्ष आ जाएगा। ठीक है, आप रख के देख सकते हैं, अगर आपका छप्पन आ रहा है तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, ए तथा बी की आयु का अनुपात कितना है, तीन अनुपात चार है। यदि ए बी से चार वर्ष छोटा है तो ए व बी की वर्तमान आयु ज्ञात करो। ठीक है दोस्तों, हम लिखेंगे, हमें दिया है ए तथा बी की आयु का अनुपात, ए तथा बी की आयु का अनुपात, ठीक है, कितना दिया दोस्तों में अनुपात दिया हमें तीन अनुपात चार, अर्थात ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार, ठीक है। दोस्तों में क्या दिया गया है कि ए बी से चार वर्ष छोटा है, अर्थात हमें उनका क्या दिया गया है, उम्र का अंतर दिया गया है। जब हम देखेंगे दोस्तों कि इनके अनुपात में कितना अंतर है, इनके अनुपात में अंतर है दोस्तों कितना, एक का कितना अंतर है, एक का अंतर है। अनुपात में तो एक का अंतर है और वर्ष में कितने का अंतर है, चार का, तो एक के बराबर कितना हो जाएगा, चार वर्ष, ठीक है। अनुपात में एक और उम्र में कितना, चार। तब हमें इनकी उम्र का अनुपात दिया गया है तो हम सीधा चार का इसमें गुणा कर देंगे, तो ए की आयु कितनी हो जाएगी, हम लिखेंगे ए की आयु, ठीक है। ए की आयु कितनी थी दोस्तों, तीन थी, तीन में हम जब चार का गुणा करेंगे, तीन गुणा चार बराबर बारह, और बी की आयु हमारी हो जाएगी कितनी थी, चार गुणा चार का इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा चार चौक सोलह, ठीक है। ये चार कहाँ से आया था दोस्तों, हमें प्रश्न में दिया था कि ए बी से चार वर्ष छोटा है, अर्थात ए व बी की आयु में अंतर कितना है, चार वर्ष, और अनुपात में अंतर कितना था, एक का, तो एक के बराबर कितना आया हमारा चार। जब हम चार को इसमें गुणा करेंगे तीन में तो ए की आयु निकल के आएगी, और जब इस चार का गुणा हम करेंगे चार में तो बी की वर्तमान आयु निकल के आ जाएगी, क्योंकि हमें ये जो अनुपात दिया था किसका था, ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात, अर्थात उम्र का अंतर और अनुपात का अंतर आपस में क्या होगा, बराबर होगा। एक और प्रश्न इस टाइप का हम देख लेते हैं ताकि आपको अच्छे से प्रश्न समझ में आ जाए। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा चौथा, ए तथा बी की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, यह है दो अनुपात पाँच। ए के जन्म के वक्त बी की आयु छः वर्ष थी। दोस्तों पिछले प्रश्न में जो हमें डायरेक्ट दे दिया गया था कि ए बी से कितना वर्ष छोटा है, चार वर्ष छोटा है। यहाँ पर थोड़ा सा प्रश्न को घुमा दिया गया है कि ए के जन्म के वक्त बी की आयु छः वर्ष थी। इसका मतलब यही है कि ए बी जो है ए से कितना बड़ा है, छः वर्ष बड़ा है। तब हमें ए तथा बी की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है, तो इसको भी हम वैसे ही हल करेंगे दोस्तों। हमें क्या दिया है, ए अनुपात बी कितना दिया है हमें, दो अनुपात पाँच दिया है, ठीक है। हमें देखना है कि ए बी से कितना छोटा है, छः वर्ष छोटा है, जो कि हमें प्रश्न में दिया गया है। दिया है आयु का अंतर, ठीक है। आयु का अंतर कितना है दोस्तों, छः वर्ष, जो कि हमें प्रश्न में दिया है कि ए के जन्म के वक्त बी की आयु छः वर्ष थी। अब हमें देखना है दोस्तों कि इनकी आयु में अनुपात में अंतर कितना है, तो दो और पाँच का अंतर कितना है, तीन।
अंतर कितना है? तीन। तो मैंने पिछले प्रश्न में आपको बताया था कि अनुपात का अंतर और वर्षों में अंतर जो होता है वो आपस में क्या होता है? बराबर होता है। तो ये दोस्तों हम तीन के बराबर क्या लिखेंगे? छः लिखेंगे। जब हम इसको काटेंगे तो ये कटेगा तीन एकम तीन और तीन दूना छः, तब एक बराबर कितना आया हमारा? दो आया, ठीक है। अब ये जो दो आया इसका मान हम रखेंगे यहाँ पर, तब इनकी एग्जैक्ट आयु निकल के आएगी। जब इसमें हम गुणा करेंगे ए की आयु, जैसा कि हमने पहले प्रश्न में किया था, हमारा निकल के आया दोस्तों एक बराबर कितना आया? दो निकल के आया। तब इसका हम मान रखेंगे इसमें, ए की आयु निकालेंगे तो दो में, इस दो में गुणा करेंगे काय का, इस दो का, तो कितनी आ जाएगी? चार वर्ष। ऐसे ही हम निकालेंगे बी की आयु, ठीक है। बी की आयु निकालेंगे तो हम इस पाँच में भी गुणा करेंगे काय का, इस दो का, ठीक है, क्योंकि हमारे पास एक की वैल्यू कितनी निकल के आई? दो, और हमें निकालनी है दो की वैल्यू, तो इसमें दो का गुणा कर देंगे। पाँच की वैल्यू निकालनी है तो पाँच में दो का गुणा कर देंगे, ठीक है, पाँच दूना दस। यही क्या होगा हमारा आंसर। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न क्रमांक पाँच कि पिता एवं पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात कितना दिया है? पाँच अनुपात एक। तीन वर्ष बाद दोनों की कुल आयु का योग कितना हो जाता है? बयालीस वर्ष हो जाता है। तो पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए, ठीक है। हल करते हैं इसको, सिंपल सी एक लाइन खींचेंगे दोस्तों, ठीक है। इसको मानेंगे हम क्या दिया हमें? वर्तमान, और ये हो जाएगी तीन वर्ष बाद, ठीक है। हमें जो वर्तमान आयु का अनुपात दिया है कितना दिया है? पाँच अनुपात एक, ये है वर्तमान आयु का अनुपात। इधर हम चलेंगे, प्रश्न में दिया है तीन वर्ष बाद दोनों की कुल आयु का योग कितना हो जाता है? बयालीस वर्ष। तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद योग कितना है? बयालीस वर्ष, ठीक है। दोस्तों हमें एक बात ध्यान रखनी है कि हमें ये जो योग दिया है दोनों की आयु का योग दिया है, कितने वर्ष बाद? वर्तमान से तीन वर्ष बाद, ठीक है। अगर हम तीन वर्ष पहले चलेंगे दोस्तों तो इसमें से हमें कितना घटाना है? छः घटाना है। क्यों? क्योंकि वर्तमान से तीन वर्ष बाद जब बड़े होंगे तो पुत्र की आयु भी कितनी बड़ी होगी? तीन वर्ष, और पिता की आयु भी कितनी बड़ी होगी? तीन वर्ष। इसलिए हम इसमें से कितना घटाएंगे? बयालीस में से, बयालीस में से हम घटाएंगे दोस्तों बयालीस माइनस छः, तीन वर्ष तो पुत्र की आयु और तीन वर्ष पिता की आयु घटाएंगे, तो बयालीस में छः जाएगा तो कितना बचेगा? ये बचेगा हमारा छत्तीस, ठीक है। कितना बचेगा? छत्तीस। अब ये जो छत्तीस निकल के आया है ये क्या है दोस्तों? इनकी वर्तमान आयु का योग है। वर्तमान आयु का अनुपात हमें क्या दिया है? पाँच और एक। तब हम मानेंगे वर्तमान आयु ठीक है, योग हमें दिया है इसका छत्तीस, तो पाँच एक्स प्लस एक एक्स बराबर कितना है, छत्तीस है। जब इसको हम हल करेंगे तो यह आ जाएगा छः एक्स बराबर छत्तीस। ये एक एक्स लिखा है, आप इसको ओनली एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है, आपको समझ में आ जाए इसलिए मैंने उसको एक एक्स लिखा है। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, ये छः से छः बार कट जाएगा तो छः, एक्स बराबर कितना है, छः कम छः, छः छः छत्तीस, छः बार कटेगा तो एक्स बराबर आएगा हमारा छः। तब पुत्र की आयु कितनी हो जाएगी दोस्तों, पुत्र की वर्तमान आयु, ठीक है, कितनी हो जाएगी, छः वर्ष। और पिता की वर्तमान आयु पूछेगा तो हम इसमें किसका गुणा कर देंगे, पाँच का। एक्स की जगह हम छः रखेंगे तो कितना हो जाएगा पिता की आयु, पिता की वर्तमान आयु, ठीक है, कितनी हो जाएगी, पाँच एक्स है तो ये हो जाएगा पाँच गुणा छः बराबर तीस, ठीक है। कुछ नहीं किया दोस्तों, वर्तमान आयु का अनुपात कितना दिया था, पाँच अनुपात एक दिया था, वो तीन वर्ष बाद आयु का योग दिया था, तो हमें इससे कोई मतलब नहीं, हमें योग बनाना है वर्तमान आयु का, क्योंकि हमें अनुपात किसका दिया है, वर्तमान आयु का। तो हम बयालीस में से कितना घटा देंगे, छः वर्ष, क्योंकि तीन वर्ष में तीन वर्ष तो पुत्र की आयु बढ़ेगी बढ़ेगी और तीन वर्ष पिता की आयु बढ़ेगी, इसलिए हम इसमें कितना माइनस करेंगे, छः माइनस करेंगे। तो ये जो योग निकल के आएगा ये आएगा वर्तमान आयु का, और वर्तमान आयु का हमें अनुपात दिया है तो हम मान लेंगे इसको पाँच एक्स प्लस एक एक्स बराबर कितना हो जाएगा हमारा छत्तीस, क्योंकि हम इसको हम हल करेंगे पाँच एक्स प्लस एक एक्स बराबर छत्तीस, ये हो जाएगा छः एक्स बराबर छत्तीस, एक्स का मान निकल के आएगा छः। तब आपसे कुछ भी पूछे आप बता सकते हो, ए पिता की आयु पूछे या पुत्र की आयु पूछे, ठीक है। प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न क्रमांक छः कि पिता तथा पुत्र की आयु का अनुपात कितना है, पाँच अनुपात एक है, तथा पुत्र तथा माता की आयु का अनुपात एक अनुपात चार है। यदि पुत्र की आयु छः वर्ष है तो माता और पिता की आयु ज्ञात कीजिए। दोस्तों इस सवाल को हल करने के लिए आपको अनुपात और समानुपात का नॉलेज होना आवश्यक है, क्योंकि ये उस विधि से हल होगा। उसका वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है, आपने नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जाकर आप अनुपात समानुपात का वीडियो देख सकते हैं। आइए दोस्तों हल करते हैं इस प्रश्न को। हमें अनुपात दिया है पिता अनुपात पुत्र कितना दिया है दोस्तों, ये हमें दिया है पाँच अनुपात एक, ठीक है, तथा पुत्र तथा माता का जो अनुपात दिया है ये कितना दिया है, एक अनुपात चार, ठीक है। इसके लिए हम इसको हल करेंगे दोस्तों। पहले देखेंगे पिता अनुपात पुत्र कितना दिया है, पाँच अनुपात एक, और उसके बाद हमें दिया है पुत्र तथा माता का अनुपात, तो ये तो है पुत्र और ये हो जाएगी हमारी माता, इसका अनुपात हम कहाँ लिखेंगे, पुत्र तथा माता का अनुपात कितना है, एक अनुपात चार। ठीक है, अब मैंने आपको अनुपात वाले वीडियो में दोस्तों बताया था कि ये जो खाली जगह है यहाँ पर हमें कौन सा नंबर लिखना है, जो नंबर साइड में लिखा होगा वही नंबर यहाँ पर आएगा। जैसे यहाँ एक लिखा है तो यहाँ पर भी क्या लिखना है, एक, और यहाँ पे भी साइड में एक लिखा है तो यहाँ पर भी क्या लिखना है, एक। यहाँ पर जो भी नंबर हो एक्स वाई जेड एक दो तीन चार पाँच, जो भी नंबर हो आपको साइड में लिखना है। फिर करना है इसका गुणा। ठीक है, इसका गुणा करेंगे आपस में, चार एकम चार हो जाएगा, ये हो जाएगा एक गुणा एक कितना, एक, और ये हो जाएगा पाँच एकम पाँच। ठीक है, तो हमारा जो नया अनुपात निकल के आया, पिता अनुपात पुत्र अनुपात माता कितना निकल के आया, पाँच अनुपात एक अनुपात चार। तो दोस्तों हमें पुत्र की आयु कितनी दी थी, पुत्र की आयु कितनी दी थी, छः वर्ष। ठीक है, यहाँ से अनुपात में कितनी निकल के आई पुत्र की आयु, एक वर्ष, तो एक के बराबर कितना हो जाएगा हमारा छः। यानी कि जो पुत्र की आयु का जो अनुपात था वो तो एक था, लेकिन उम्र में अगर हम देखें तो कितने वर्ष है, छः वर्ष। अगर हम पिता की आयु निकालनी है तो हम इसमें पाँच में छः का गुणा कर देंगे, और अगर हमें माता की आयु निकालनी है तो हम इसमें चार में छः का गुणा कर देंगे। पिता की आयु, पिता की आयु अगर हमें निकालनी है तो कितना हो जाएगा दोस्तों, पाँच गुणा छः, और माता की आयु निकालनी है तो कितना हो जाएगा ये, चार गुणा छः, ये हो जाएगा छः पंजा तीस, और ये हो जाएगा छः चौका चौबीस। ठीक है दोस्तों, क्योंकि हमें यहाँ से निकल के आई है कि एक की वैल्यू छः है तो पाँच की वैल्यू कितनी होगी, इसमें हम पाँच में गुणा कर देंगे, छः पंजा तीस, और चार की वैल्यू कितनी होगी, छः चौका चौबीस। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न क्रमांक सात कि सुरेश की उम्र किरण की उम्र की कितनी है, दो गुनी है। यानी कि किरण की उम्र अगर एक है तो सुरेश की उम्र कितनी होगी, दो होगी, क्योंकि हमें प्रश्न में दिया है कि सुरेश की उम्र किरण की उम्र की दो गुनी। यदि दोनों की उम्र का योग चौबीस वर्ष है तो सुरेश की उम्र बताइए। ठीक है, हल करते हैं दोस्तों। हम इनको मानेंगे कि किरण की आयु कितनी मानेंगे हम, किरण की आयु मानेंगे हम एक एक्स, और सुरेश की आयु मानेंगे, आयु कितनी मानेंगे, दो एक्स, क्योंकि हमें दिया है कि दुगनी है। सुरेश की आयु किरण की आयु दुगनी, अर्थात इनमें अनुपात कितना हो जाएगा, एक अनुपात दो का। अब हमें दिया है कि इनकी आयु का योग कितना है, चौबीस वर्ष है, तब हमने इनकी आयु मानी एक एक्स और दो एक्स। इनको जब हम जोड़ेंगे तो इनकी आयु का योग कितना दिया हुआ है, चौबीस। ये हो जाएगा दोस्तों तीन एक्स बराबर चौबीस। इसको काटोगे तो कितना बार जाएगा भाग, आठ बार, तीन, तीन अट्ठा चौबीस, एक्स बराबर निकल के आया आठ। अब आपसे पूछिए सुरेश की आयु, तो सुरेश की आयु कितनी है दोस्तों, दो एक्स है।
सुरेश की आयु कितनी मानी थी अभी हमने ऊपर, दो एक्स, तो हम एक्स की जगह मान रख देंगे, ये हो जाएगा दो गुणा आठ, कितना हो जाएगा सोलह। अगर हमसे किरण की आयु पूछता तो हम यहाँ पर मान रख देते तो कितना निकल के आता हमारा, एक्स की जगह आठ रखते तो निकल के आता आठ एकम आठ। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न क्रमांक आठ कि दो व्यक्तियों की आयु का अनुपात कितना है, पाँच अनुपात सात है। अट्ठारह वर्ष पहले उनकी उम्र का अनुपात कितना था, आठ अनुपात तेरह था, तब उनकी वर्तमान उम्र बताइए। तो दोस्तों हमें अनुपात कितना दिया हुआ है, पाँच अनुपात सात, तो हम इसको मानेंगे कि पाँच एक्स और सात एक्स, तब उनकी वर्तमान आयु का अनुपात कितना मानेंगे हम, पाँच एक्स और सात एक्स। ठीक है, हमें दिया है कि अट्ठारह वर्ष पहले, इसमें से हम अट्ठारह घटा देंगे, ठीक है, और इसमें से भी हम क्या घटा देंगे अठारह, क्योंकि हमें दिया है कि अट्ठारह वर्ष पहले उनकी उम्र का अनुपात कितना था, ये था आठ अनुपात तेरह। ठीक है, हमें क्या करना है, अब इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। जब इसका हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये हो जाएगा तेरह पंजे पैंसठ एक्स, ठीक है, माइनस अठारह का जब हम तेरह में गुणा करेंगे ये आएगा दो सौ चौंतीस, कितना दो सौ चौंतीस। इसका गुणा करेंगे हम किसमें, आठ में, तो इसका जब आठ में गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा आठ सतु छप्पन एक्स माइनस जब अठारह का गुणा आठ में करेंगे तो यह आ जाएगा एक सौ चौवालीस, कितना एक सौ चौवालीस। इसको हल करते हैं दोस्तों, पैंसठ को यही रहने देंगे, इसको पहुंचाएंगे इधर, तो पैंसठ एक्स माइनस ये इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा छप्पन एक्स। ठीक है, ये है यहाँ पर माइनस एक सौ चौवालीस और ये जब इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस का, ठीक है, बराबर के इधर जाता है तो चिन्ह इसका परिवर्तन हो जाता है, ये हो जाएगा प्लस दो सौ चौंतीस। इसको हम इसमें से घटाएंगे तो कितना बचेगा दोस्तों, पैंसठ में से छप्पन जाएगा तो बचेगा नौ एक्स, और इधर बचेगा दोस्तों, यहाँ बचेगा नब्बे। ठीक है, दो सौ चौंतीस में से हम एक सौ चौवालीस को घटाएंगे तो कितना बचेगा नब्बे। इसको काट देंगे, नौ एकम नौ, नौ धाम नब्बे, एक्स बराबर कितना निकल के आया हमारा दस निकल के आया। ठीक है, अब हमसे प्रश्न में पूछा क्या है दोस्तों, उनकी वर्तमान उम्र बताइए। अनुपात कितना दिया था हमें, पाँच एक्स और सात एक्स, तो इसकी वर्तमान उम्र क्या हो जाएगी, पहले व्यक्ति की जो वर्तमान उम्र होगी वो होगी पाँच गुणा एक्स की जगह कितना रखना है हमें दस, ठीक है, पचास वर्ष। और दूसरे जो व्यक्ति की उम्र है वो कितनी होगी सात एक्स, यानी कि सात गुणा दस बराबर सत्तर वर्ष। ठीक, अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न क्रमांक नौ, पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की चार गुनी है। पाँच वर्ष पहले पिता की उम्र पुत्र की उम्र की नौ गुनी थी, पिता की वर्तमान उम्र बताइए। ठीक है, हमें मानना है दोस्तों पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की चार गुनी थी, यानी कि पुत्र की आयु हम क्या मानेंगे, पुत्र की आयु हम मानेंगे एक्स, तो पिता की आयु कितनी हो जाएगी इससे चार गुनी।
पिता की आयु, क्योंकि प्रश्न में दिया है कि पिता की जो आयु है पुत्र की आयु कितनी है, चार गुनी है। इसको हम ऐसे लिखेंगे एक्स बटे चार एक्स, बटा या अनुपात, बात एक ही है, एक से अनुपात चार एक्स या एक से बटे चार एक्स। ठीक है, पिता तत् की उम्र उसके पुत्र की उम्र की चार गुनी है पाँच वर्ष पहले। क्या दिया है दोस्तों हमें, पाँच वर्ष पहले, मतलब पहले का मतलब क्या, हम माइनस करेंगे। कितना माइनस करेंगे, जितना हमें प्रश्न में दिया गया है कि पाँच वर्ष पहले। पिता की उम्र पुत्र की उम्र की नौ गुनी थी। कितनी थी, नौ गुनी थी। मतलब कि पाँच वर्ष से पहले जो उनकी आयु में अनुपात हुआ करता था वो कितना था, एक अनुपात नौ, यानी कि पुत्र की आयु एक थी तो पिता की आयु कितनी थी, नौ थी। ऐसा मतलब अनुपात हमें दिया हुआ है, तो कितनी हुआ करती थी, एक अनुपात नौ हुआ करती थी। ठीक है, अब इसको हम हल करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारा नौ का गुणा इसमें करेंगे ऊपर नौ एक्स माइनस पैंतालीस, और इसका गुणा इसमें करेंगे तो ये आ जाएगा चार एक्स माइनस पाँच। इसको जब हम हल करेंगे, चार को पहुँचाएंगे इधर, नौ में से चार जाएगा तो बचेगा पाँच एक्स, पैंतालीस को इधर पहुँचाएंगे तो क्या हो जाएगा प्लस का, प्लस के पैंतालीस में से माइनस का पाँच जाएगा तो बचेगा प्लस का चालीस। पाँच से काटेंगे इसको जाएगा आठ बार, एक्स बराबर हो जाएगा हमारा आठ। क्या है एक्स बराबर हमारा आठ। हमसे पूछिए पिता की वर्तमान आयु, तो हमने कितनी मानी थी पिता की वर्तमान आयु, चार एक्स। पिता की वर्तमान आयु, ठीक है, कितनी है दोस्तों, चार एक्स मानी थी। एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी है, आठ है, तो एक्स की वैल्यू में आठ रखेंगे तो कितनी निकल के आएगी, बत्तीस वर्ष। अगर हमसे पूछता कि पुत्र की आयु, तो पुत्र की आयु डायरेक्ट हमारी एक्स माना था हमने, पुत्र की आयु तो कितनी निकल के आई, आठ वर्ष। लेकिन अगर आपसे ऐसा पूछ लेता कि पाँच वर्ष पहले पिता की आयु, तब दोस्तों हमें इस बत्तीस में से क्या घटाना पड़ता, पाँच घटाना पड़ता, तब उसकी पाँच वर्ष पहले की आयु निकलती। दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। आज हमने देखे आयु से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और bell icon को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो को नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही अगर आप हमारे whatsapp group से भी ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस पर ज्वाइन लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे whatsapp group से ऐड कर दिया जाएगा।